हलो स्टुडेंट आज हम लोग डिसकेशन्स करने वाले जो आई एमपी कोश्चन से फॉर जे डबल एंड एमच्टी सीटी दोनों एक्जाम के लिए बच्चों क्योंकि जो सीटी लेवल पर वो पूरे फार्मुले यहां पर रिखता हूं और जो थोड़े हड़ ही उसमें थो सबसे पहले ऑक्सुलेशन यह चाप्टर अपना फोर्ट चालुए इसके पहले मैंने सर्कुलर मोशन ग्रेविटेशन आइंड रोटेशन मोशन आज का चौथा चाप्टर है उसमें सबसे पहले लीनियर यह से चम का जो एक्वेशन है याफ इस इक्वल टू माइनस के एक् इस इक्वेशन को बहुत ही अच्छी तरह से करना है यह है अब के लिए डी स्क्वेर अपन डी टी स्क्वेर प्लस के बाइम इंटु एक्स अब कुछ लोग के बाइम के जगे पर हम लोग ओमेगा स्क्वेर डाल सकते तो डी स्क्वेर अपन डी टी स्क्वेर प्लस ओमेगा स्क्वेर यक्स एना इस एक्वेशन आना चाहिए इसे एक्वेशन से हम लोग यह पूरी कहानी बनाने वाले आगे यह जो आपको दिख रहा है टेबल यह टेबल इसके उपर डिपेंड है टाइम पिरेड क्या होता टी इस इकल ट्वी स्पाइपन ओमेगा फ्रिक्वेंसी होत अब डिस्प्लेसमेंट बत्चों यहां पर सही एक्वेशन जो हमारे पास यहां पर डिस्प्लेसमेंट का वो है yaks is equal to a sin omega t plus alpha यह एक्वेशन है इस इक्वेशन से मैंने minimum, mean position पर 0, extreme position पर यहां पर हम लोग डाल सकते यह, और mid position पर यह value डाल के आप लोग value निकाल सकते velocity maximum होती है A omega, mean position पे होती है 0 और mid position पे यह होती है आप अपने velocity का जो equations बच्चो ये equation इस equation में value डालके देख सकते हो समझ में आ रहा है देखो इसमें value put up करके देखो ये values मिलेगी acceleration mean position पे अब acceleration का यहाँ पे formula बच्चो मेरे पास ये अगर sin A maximum A omega square से निकालोगे तो आपको ये value मिलेगी ये मिलेगी mean position, extreme position पे ये और mid position पे ये इससे displacement का extreme position के लिए equation होता है A cos omega t और दूसरा भी equation होता है A sin omega t भी होता A sin omega t mean position पे velocity का equation है acceleration के लिए equation है displacement के लिए ये लिख सकते A sin omega t प्लस alpha और ये आपको इसका derivative करने के बाद sin का cos होता है sin का देखो मैंने बोला थान आपको यात करने की जौरत नहीं है sin का derivative होता बच्चो cos और cos का derivative होता minus sin और with respect to time इसलिए omega दुबारा multiplier है समझ में आ रहा है आपको उसके बाद में बच्चो आप लोगों को relation तो हमें साथ सुनते हैं कुछ करने की जौरत नहीं है आपको symbol पता होना बहुत जौरू है इसके बाद में period के लिए formula हम लोग बना सकते हैं toys by x by a या अलग-अलग form में मैंने यहां पर लिख के रख रहा है इसके बाद में आप लोगों को energy दी वाली है kinetic energy का formula है सकते हैं potential energy 1 by 2 k x square ठीक है total energy 1 by 2 k a square कुछी लोग इसको के को मैंने बोला था यह हम omega square डाल सकते हैं कोई problem नहीं है आपकी मर्जी आपको जैसे लगता वैसे kinetic energy आप दी वाली है but mean position पे होती बच्चो maximum जैसे morning में उखने के बाद आपको बोला कि चल आपको 5 km दोलना है तो आप बोलेंगे हां सर बिल्कुल दोलेंगे तो देखो extreme position यहां से 5 km जाओ बाद में मैंने बोला चल और 10 km जाना है तो जा सकते है क्या kinetic energy 0 हो चुकी आपकी mean position पे mean position पे maximum होती 1 by 2 k square तो total energy extreme position हो mean position हो कोई भी position रही तो सब की होती है 1 by 2 ym omega square square क्यों क्यों कि बच्चो यहां पे law of conservation हम लोग यहां पे apply करते हैं मतलब potential to kinetic kinetic to potential potential to kinetic ऐसे करते हुए हम लोग खतम कर सकते हैं उसके बाद में differential equation यह भी है बच्चो लेकिन यह है damped oxalation के लिए और यह जो differential equation था यह undamped oxalation के लिए मतलब इसका amplitude degrees होता है sorry constant होता है और इसका degrees होता है ऐसा लग रहा है कि दोनों equation से में देखो d square x upon dt square k by m into x आगे यह values आ गई बस मतलब इसके साथ यह offer है समझ में आना चाहिए velocity है बस कुछ नहीं d x by dt velocity यार कुछ नहीं जोनना है okay समझ में आ रहा है composition of 2shm मतलब दो waves का मिलना interference पर देना दो waves का मिलना एक जगे पर आना उसको बोलते composition of 2shm अब दो waves का अगर मैंने इकट्टा कर दिया तो आपको resultant equation मिलता है root of a1 square plus a2 square plus twice a1 a2 cos alpha 1 minus alpha 2 यह formulae use करना है math के formulae बच्चो यह जो formulae लिखे है यह आपके लिए sin square theta plus cos square theta यह तो मतलब math में किये होगे अपने technometric function नमका chapters थे आपको what it तो यह equation आना चाहिए इसमें हम लोग values put up करकते वे यह निकाल सकते मतलब 0 रखी तो क्या 90 cos 90 रखा तो 180 minus होनता है 270 क्या होता है 2 pi क्या होता है यह value put up करके उसके बाद में face यह direction दिखा लेके लिए tan inverse a sin alpha 1 plus a2 sin alpha 2 divided by a1 cos alpha 1 plus a2 cos alpha 2 यह निकाल सकते है simple pendulum इसके उपर सीट में questions maximum time होता है इसलिए आपको यह भी आना चाहिए omega मैंने omega अलड़ी लिखा है याद होगा उससे निकाल सकते x relation divided by displacement कर सकते twice by root of e l by g निकाल सकते है और यह एक equation याद होना चाहिए यह निकाला है अपने amplitude drop SHM तो बच्चो अगर यह पूरे formula आप लोग अपनी screenshot निकाल सकते है और इस screenshot निकालके अप अपने जितने भी formula note down करना है यह CET as well as JEEE के लिए काम आ सकते जो निट की तयारी कर रहे उनको भी काम आ सकते है तो बच्चो पढ़ाई करते रहे best luck and thanks for watching this video